नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एफएनओ जंक्शन में। मैं हूं प्रियंका और बाजार में इस वक्त अच्छी Recovery तो अटेम्प्ट हुई। पहले फर्स्ट आवर में हमने एक जोरदार Recovery देखी। बैंक Nifty तो इनफैक्ट आप साढ़े दस के बाद के करीब बात करें तो लगभग पचहत्तर पॉइंट्स की गेंस के साथ दिखा रहा था, लेकिन वो फिलहाल जो गेंस है वो थोड़े इरोड हुए हैं। लगभग लगभग पौने दो सौ पॉइंट्स बैंक Nifty आपको नीचे दिख रहा है उन डेज हाई के लेवल से, आ, लेकिन Recovery शानदार है। बीस के परसेंट ऊपर, बीस के ऊपर इस वक्त आपको इंडिया विक्स दिख रहा है, लगभग ग्यारह परसेंट की मूवमेंट यहाँ देखने को मिली है। तो ये जो Recovery का मोड है बाजार में, उसमें आप बैंकिंग स्टॉक्स को तो लीड लेते हुए देख रहे हैं, फाइनेंस काउंटर्स को तो लीड लेते हुए देख रहे हैं, लेकिन इस बीच में और दूसरी कौन सी बड़ी बातें हैं, एक बार चलिए पहले पांच बड़ी बातों पर नजर आते हैं। तो पहले कमजोर शुरुआत हुई, लेकिन उसके बाद Recovery आप देख रहे हैं, बाजार अटेम्प्ट कर रहा है। अभी थोड़े से प्रॉफिट इरोड हुए हैं, लेकिन Recovery अच्छी हुई थी। हरे निशान में भी बैंक Nifty आ गया था। दूसरी, बैंक Nifty दिन के निचले स्तरों से लगभग साढ़े छह सौ अंक, तो यानी अगर आप पिछले तीन दिन की बात करें तो तीन दिन में लगभग अठारह सौ पॉइंट रिकवर हुआ बैंक Nifty. और तीसरी बड़ी बात, मिड कैप इंडेक्स हो, स्मॉल कैप इंडेक्स हो, वहां अच्छी आपको तेजी दिख रही है, वहां एक अच्छी रेजिलियंस है। हरे निशान में है इस वक्त इस बाजार में भी मिड कैप और स्मॉल कैप इंडेक्स। कौन से सेक्टर्स हैं जो परफॉर्म करें? आईटी, एनर्जी शेयर, यहाँ पर आपको आज दबाव दिख रहा है। आईटी शेयर में दबाव, जिस दिन थोड़ा बाजार वीक होता है उस दिन आईटी शेयर तो और वीक होते हैं। और रियल्टी स्पेस में हम देख रहे हैं यहाँ पर भी इसी हफ्ते की शुरुआत से फेस्टिवल सीजन शुरू हो गया है, तो आप वहां पर तेजी देख ही रहे हैं। पांचवी बड़ी बात, इंडिया विक्स करीब ग्यारह परसेंट ऊपर है, बीस के आर है आपको इंडिया विक्स इस वक्त दिखाई दे रहा है। वॉलेटिलिटी इंडेक्स होता है, इसके क्या मायने होंगे इसको भी समझेंगे। चलिए हमारे साथ हमारे शो के एक्सपर्ट Kunal Bothra भी होंगे, लेकिन पहले एक बार डेरिवेटिव स्पेस में इस वक्त काउंटर्स कौन से अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं उस पर बात कर लेते हैं। आज डेरिवेटिव स्पेस में इस वक्त जो टॉप लीडिंग काउंटर है वो एसआरएफ है। एसआरएफ पिछले तीन दिन से हम देख रहे हैं स्ट्रॉन्ग मूवमेंट दिखा रहा है, वहाँ काफ़ी सारा एक्शन है। कैपेक्स की अनाउंसमेंट हुई थी और कई सारे और बड़े ट्रिगर्स थे। अशोक लेलैंड जैसे स्टॉक में आपको तेजी दिख रही है, ऑटो नंबर्स आए और हम देख रहे हैं कमर्शियल व्हीकल सेगमेंट में भी अच्छी तेजी आपको देखने को मिल रही है। तो फर्टिलाइजर पैक हो इस वक्त आपको, ऑटो पैक हो, यहाँ पर आपको अच्छे गेन्स दिख रहे हैं। और क्योंकि कुछ स्टॉक्स जो मैक्रो ट्रिगर से जुड़े होते हैं, यानी ब्रेंट क्रूड की सॉफ्टनेस का जिनको फायदा मिलता है, पेन स्टॉक जैसे, वहाँ पर आपको अच्छी मूव्स दिख रहे हैं। Kunal Bothra हमारे एक्सपर्ट शो के हमारे साथ बने हुए हैं, उनसे एक बार समझते हैं। कुणाल, गुड आफ्टरनून, कैसे देखना चाहिए आज की एक्सपायरी को? कहाँ एक्सपायरी होती हुई दिख रही है? क्योंकि एक Recovery जो अच्छी अटेम्प्ट की थी बाजार ने वो थोड़ी तो इरोड हुई है। बैंकिंग स्टॉक्स ने तो बहुत अच्छी रेजिलियंस दिखाई थी। कहाँ किन लेवल्स पर Trade करना चाहिए इंडेक्स ट्रेडर्स को आज?
जी हाँ, धन्यवाद शो पे इनवाइट करने के लिए मुझे प्रियंका जी। मेरा मानना है कि I think ये बहुत अच्छी Recovery है इंडेक्स में। लार्जली हम देखें तो जो You know जो एक डर या एक एंटिसिपेशन था मार्केट्स में आज के शायद एक 300 350 पॉइंट का गैप डाउन हो सकता है इंडेक्स में और शायद उस गैप डाउन you know और ज़्यादा एग्रीवेट हो सकता है। और बैंक निफ्टी भी में हम एक्सपेक्ट करते हैं कि करीबन you know साढ़े पाँच सौ छः सौ पॉइंट का गैप डाउन हो और वहाँ से शायद थोड़ी सी और सेलिंग प्रेशर आ जाए। बट हमने काफ़ी कॉन्ट्रा रिएक्शन देखा मार्केट्स में। डिप में खुलते ही मार्केट में अच्छी बाइंग you know आना चालू हुई है इंडाइसेस में as well as stock specific. Bank Nifty हालांकि you know index अभी भी 50 पॉइंट या 60 पॉइंट नीचे है, बट मेरे अनुमान से अगर हम you know opening levels की बात करें और करंट लेवल्स की बात करें तो बहुत ही रिमार्केबल Recovery है बैंकिंग इंडेक्स में। तो you know market का जो मूड है वो अभी भी इंडिकेटिव है कि हम आउट परफॉर्मिंग जोन्स में हैं। You know bulls give up नहीं कर रहे इजीली, बेयर्स की डोमिनेंस ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है। तो ये जो दो सेंटिमेंट रिएक्शंस है ये बहुत ही ज़्यादा प्रोमिनेंट है। जब बुल्स गिव अप नहीं करते हैं और बेयर्स की प्रोमिनेंस ज़्यादा नहीं होती है तब हम एक्सपेक्ट करते हैं कि मार्केट्स माइनर you know ये जो झटके हैं माइनर झटके एब्जॉर्ब करने के बाद में वापस से कोर्स you know upside में ले सकता है। तो बायस बुलिश रहेगा इंडेक्स में। हालांकि एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि नेक्स्ट दो या तीन दिन ये थोड़ी जो वॉलेटिलिटी इंडेक्स बढ़ गई है उसके असर की वजह से मार्केट थोड़े से ज़्यादा इंट्राडे चॉपी रह सकते हैं। तो ट्रेडर्स के लिए बेस्ट स्ट्रैटेजी हो सकती है कि इंट्राडे डिप्स या करेक्शंस को बाइंग अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट करें। फॉर एग्जांपल अगर इंडेक्स या निफ्टी 17,500 550 के आसपास अगर फ्यूचर आ जाए तो मेरे अनुमान से बहुत बढ़िया लेवल बन सकता है एक कॉन्ट्रा बाइंग अपॉर्चुनिटी के लिए। 100 पॉइंट्स 150 पॉइंट्स का एक इंट्राडे बाउंस के लिए प्ले कर सकते हैं इंडेक्स फ्यूचर्स के ट्रेडर्स। और bank Nifty same you know light में अगर 39,500 या 39,400 के आसपास अगर फ्यूचर्स बैंक निफ्टी के Trade करें तो मेरे अनुमान से ये भी एक अच्छा लेवल बन सकता है जहां पे ट्रेडर्स लॉन्ग पोजीशंस इनिशिएट कर सकता है।
ठीक है कुणाल, तो यहाँ पर जो बाय एंड डिप्स की स्ट्रैटेजी रखनी होगी कौन से स्पेसेस में रखें? क्या फर्टिलाइजर केमिकल स्पेस में रखें जहाँ सबसे ज़्यादा शॉर्ट कवरिंग है, या फिर बैंक्स और फाइनेंस देखें जहाँ सबसे ज़्यादा एक्टिवली ट्रेडिंग आपको दिख रही है, वॉल्यूम्स बड़े दिख रहे हैं, या फिर कोई या ऑटो जैसे स्पेस आपको लगता है जहाँ ऑटो नंबर्स का इम्पैक्ट है? कहाँ आप इस वक्त ज़्यादा लॉन्ग बिल्ड की पोजीशन दे, की रिकमेंडेशन देंगे?
बढ़िया क्वेश्चन है you know Priyanka, because मेरा मानना है कि जब मार्केट्स कंसोलिडेट करता है, जो बेंचमार्क इंडेक्स अगर एक बिग रेंज में कंसोलिडेट करते तो, तो जो सेक्टर्स दिशा देते हैं मार्केट्स को या डायरेक्शन देते हैं मार्केट्स को, उन सेक्टर्स पे ज़्यादा बैंक करना चाहिए। तो इन रिगार्ड्स में दो सेक्टर्स जहां पे मुझे ऐसा लग रहा है कि वापस एक clean and clear breakout you know बनता हुआ नजर आ रहा है। पहला है बैंकिंग और फाइनेंशियल सर्विसेज का जो पूरा इंडेक्स है, whether it's private sector banks, PSU names, you know traders pick and choose कर सकते हैं उन स्पेसेस में से, या फाइनेंशियल सर्विसेज uh, जो एनबीएफसी you know space है ये भी काफ़ी बढ़िया लग रहा है। और जो सेकेंड सेक्टर है जो मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद you know बहुत ही स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट जोन पे आ गया, वो ऑटो स्टॉक्स। You know हम काफ़ी लिमिटेड हो गए थे कॉन्वर्सेशंस में कि शायद एम एन एम ही स्ट्रॉन्ग प्रोमिनेंट स्टॉक है, बट अब हम देख रहे हैं कि अशोक लेलैंड पिकअप कर रहा है, हीरो मोटोकॉर्प में you know अच्छी मूवमेंट आ रही है, बजाज ऑटो में काफ़ी अच्छी बाइंग आई है, you know कुछ एक you know events और न्यूज़ फ्लो के बाद में। तो ये जो दो सेक्टर्स है, banking, financials as well as you know autos, I think ये दो सेक्टर्स को मैं ज़्यादा प्रेफरेंस दूंगा करंट लेवल से।
ठीक है, तो ये हमारे सेक्टर्स भी हैं जहाँ हम मैक्सिमम लॉन्ग बिल्टअप भी देख रहे हैं। कुणाल की रिकमेंडेशन भी इन्हीं में से निकल कर आएगी। तो चलिए एक बार लॉन्ग बिल्टअप कहाँ कहाँ है उन स्टॉक्स पर नजर डालते हैं। तो कुणाल, ये तो सेक्टर्स पर आपका व्यू मिल गया, कन्विक्शन तो मिल गई, यानी हमें सेक्टर तो सही आइडेंटिफाई किए। आप स्टॉक्स आप बताएं, क्या एसआरएफ यहाँ से भी कैपेक्स प्लान के बाद जब मैनेजमेंट से यहाँ बात हुई, यहाँ पर कंपनी के बड़े कैपेक्स के प्लान हैं, एक्सेस कैपिटल के साथ इनकी बैठक थी और हमने देखा कि तभी से आपके एसआरएफ में मूव दिख रहे हैं। क्या ये एंट्री पॉइंट इन लेवल्स पर भी ढूंढना ठीक होगा? अंडरस्टैंडिंग कि 10 से 12% का मूव तो ऑलरेडी आ चुका है।
आई थिंक ये तो दस परसेंट का मूव ऑलरेडी आ चुका है इस हफ्ते में, लास्ट तीन दिन में। uh, तो शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स जब बाय करें तो you know उनके लिए रिस्क रिवॉर्ड फेवर नहीं होता है। बट you know दो चीज़ होती है जो मार्केट्स में या एक स्टॉक स्पेसिफिक एंट्री पॉइंट में देखनी होती है। एक कि स्टॉक ब्रेकआउट पॉइंट पे आ गया है या मोमेंटम साथ में है, दूसरा रिस्क रिवॉर्ड। कभी कभी रिस्क रिवॉर्ड फेवर में नहीं होता है, बट जब अगर स्टॉक ब्रेकआउट पॉइंट पे अगर आ गया होता है तब हम you know risk reward को थोड़ा सा फेवर ना करके एक्सपेक्ट करते हैं कि मोमेंटम सस्टेन हो स्टॉक्स में। सबसे इंपॉर्टेंट जो बिहेवियर है वो है एसआरएफ के ऐसा स्टॉक है जब ये ट्रेंड you know pickup करता है तब हमने देखा है हिस्टोरिकली भी कि वो ट्रेंड्स एक वीक या दो वीक के लिए लास्ट नहीं करते। कभी कभी ऐसा होता है कि स्टॉक ऑलमोस्ट सेवन एट वीक्स की कंटिन्यूस अप ट्रेंड भी दे सकता है। uh, तो मेरा ऐसा मानना है कि एसआरएफ एक क्लासिकल बाय है, डिप्स में बहुत बढ़िया इन्वेस्टमेंट you know buying बन सकती है, बट जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर अगर इन दो दिन या तीन दिन की अवधि से अगर ट्रेड करना चाहे तो मेरे अनुमान से करंट लेवल्स पे भी बाय इनिशिएट कर सकते हैं। एसआरएफ पे ट्वेंटी सिक्स फिफ्टी के आसपास फ्यूचर ट्रेड कर रहा है। अगर यहाँ से अगर दो दिन की भी अवधि रखे तो करीबन सौ रुपये का अपसाइड देख सकते हैं, सत्ताईस सौ पचास का टारगेट रख सकते हैं एसआरएफ में।
ठीक है, एसआरएफ के साथ साथ हमने देखा कि पूरा केमिकल स्पेस में भी अच्छे वॉल्यूम्स हैं। इनफैक्ट आप कोरोमंडल की बात करें वहाँ अच्छी दिख रही है। इनफैक्ट मुझे याद है टाटा केमिकल तो आपकी शायद बाइंग लिस्ट में भी था लास्ट वीक। कुणाल, तो क्या आ, इस स्पेस में कुछ और स्टॉक्स भी पसंद आ रहे हैं?
स्टॉक है जो मेरा मानना है कि आई थिंक वो भी एक बहुत बढ़िया स्टॉक बन सकता है। You know I think stock ने बहुत फैंटास्टिक रिटर्न्स दिया था टू थाउजेंड ट्वेंटी लोस से। हालांकि लास्ट थ्री फोर मंथ्स थोड़ा सा एक टर्बुलेंट फेज आ गया है, बट कहते हैं ना कि good stocks bad times best you know times to buy. तो मेरा अनुमान से I think Deepak nitrate भी एक अच्छा ट्रेड बन सकता है। दो हज़ार के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो थोड़े जो हाई रिस्क ट्रेडर है और जिनकी time frame you know short term या इंटरडे ना होके थोड़ी सी पोजिशनल है, वन मंथ या टू मंथ्स या थ्री मंथ्स के टाइम फ्रेम के अनुमान से, तो आई थिंक दीपक नाइट्रेट भी एक अच्छा ट्रेड बन सकता है। मेरा मानना है कि स्टॉक आने वाले कुछ एक you know महीनों में शायद टू थाउजेंड फोर हंड्रेड का लेवल्स भी you know देख सकता है, तो यहाँ से बहुत बढ़िया अपसाइड मिल सकता है दीपक नाइट्रेट में भी।
ठीक है, दीपक नाइट्रेट पसंद आता है कुणाल को इस स्पेस से, एक एक स्पेस से हम यहाँ कवर करते चलते हैं। चलिए बैंक्स की अगर आप बात करें, बैंक्स ने जितनी अच्छी रेजिलियंस दिखाई है यहाँ और लगभग 1800-2000 पॉइंट्स की बात है, क्या आपको लग रहा है कि बड़ा कंट्रीब्यूशन अभी आना HDFC लिमिटेड स्टॉक से बाकी है, HDFC bank, HDFC limited?
तो आ, जो तो दो चीज़ यहाँ पे जानना जरूरी है, एक है bank Nifty by itself move करना, दूसरी है जो हम कंसिस्टेंटली देख रहे हैं लास्ट दो या तीन दिन में कि एफआई की बाइंग पैटर्न, और अगर हम देखें कंसिस्टेंटली कि जब सेलिंग में जब एफआई की पैटर्न थी कि लार्ज कैप बैंकिंग में सेलिंग आए, HDFC, HDFC bank, Axis as well as Kotak bank, अब हम देख रहे हैं कि कंप्लीटली कॉन्ट्रा बाइंग हो रही है इन सारे स्टॉक्स में। तो HDFC bank, HDFC limited, you know Kotak bank, ये सारे रेजिलिएंट स्टॉक्स बन गए हैं। करेक्शन आती है इन स्टॉक्स में, बट बाउंस बैक भी उतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और फिरोशियस होता है। तो अगर हम इन दोनों पॉइंट्स को कंबाइन करें तो मेरे अनुमान से HDFC bank, Kotak bank, ये दो बहुत बढ़िया स्टॉक और शेयर बन सकते हैं। कोटक बैंक पे स्पेसिफिकली मैं काफ़ी बुलिश रहूंगा बिकॉज मेरा ऐसा मानना है कि स्टॉक काफ़ी अंडररेटेड है, अंडर परफॉर्म कर चुका है, बट you know बहुत ही जल्द मुझे ऐसा you know you know आभास हो रहा है कि शायद ये स्टॉक बहुत ही ज़्यादा क्विकली ब्रेकआउट दे सकता है। सो 2000 2050 का शॉर्ट टर्म टारगेट रख सकते हैं कोटक बैंक में। ट्रेडर्स अगर इनिशिएट करना चाहे लॉन्ग पोजीशंस यहाँ पे कर सकते हैं और 1880 का फ्यूचर्स में स्टॉप लॉस रख सकते हैं।
ठीक है, बैंक्स में कोटक बैंक में अभी आपको बड़ी चाल देखने को मिल सकती है। चलिए एक बार वो स्टॉक्स भी देख लेते हैं जहां पर तेजी से शॉर्ट्स कवर हो रहे हैं। ठीक है, शॉर्ट्स कवरिंग का बाउट कहाँ देखने को मिल रहा है? शॉर्ट कवरिंग आज तेज शॉर्ट कवरिंग आपको देखने को मिली है गुजरात गैस काउंटर में। गुजरात गैस एक टिपिकल मॉर्निंग में भी हमने ये रिकमेंड किया था कुणाल, ओवरसोल्ड जोन अच्छी Recovery दिखा रहा है। सुबह तो ये चार परसेंट तक तेज था, थोड़ा सा नीचे आया है, लेकिन क्या आप भी एंट्री पॉइंट्स दिखते हैं आप?
तो you know ये जो ये जो पॉइंट है शॉर्ट कवरिंग का, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है बिकॉज हम ऐसे स्टॉक्स चुनना चाहते हैं शॉर्ट कवरिंग में जिनमें ट्रेंड्स काफ़ी कंसिस्टेंट हो। तो uh, मेरे अनुमान से गुजरात गैस में जो ट्रेंड्स है वो कंसिस्टेंट नहीं है। अगर हम लास्ट you know one month पहले भी देखें तो मेरे अनुमान से I think Gujarat gas ने वन मंथ पहले भी एक अच्छा ब्रेकआउट दिया था जब स्टॉक एक सिंगल डे पे करीबन फाइव सेवन परसेंट मूव किया था, फिफ्टी डे मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज की थी स्टॉक ने, फोर फिफ्टी का लेवल्स क्रॉस किया था, बट उसके बाद ज़्यादा strong follow through price action नहीं आया है। तो काफ़ी इनकंसिस्टेंट चाल है you know इस स्टॉक की। तो उस हिसाब से मैं गुजरात गैस को अवॉइड करूंगा शॉर्ट कवरिंग you know category में स्पेसिफिकली।
ठीक है, आप शॉर्ट कवरिंग गुजरात गैस को अवॉइड करते हैं, ठीक है कर दीजिए, कोई बात नहीं। क्या कमिंस को पसंद करेंगे?
हाँ, आई थिंक तो मेरा मानना है कि जैसे कि मैं पहले बता रहा था कि शॉर्ट कवरिंग और कंसिस्टेंसी प्राइस ट्रेंड में अगर ये दो कॉम्बिनेशन आ जाती है तो हम कहते हैं इसे काफ़ी लीथल कॉम्बिनेशन है स्टॉक स्पेसिफिक ब्रेकआउट्स के लिए। तो कमिंस और अगर हम और भी अदर सेक्टर्स में स्टॉक्स देखें तो एबीबी, में बहुत अच्छा लास्ट तीन से चार दिन में मूव आया है। एल एन टी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, उन्नीस सौ के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो you know इस सेक्टर भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। कमिंस ने बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया था पहले भी और स्टॉक वापस अच्छे से कंसिस्टेंटली ब्रेकआउट दे रहा है। तो मेरे अनुमान से अगर हमें you know short covering में कैंडिडेट पिक करना हो तो कमिंस बारह सौ, बारह सौ पच्चीस के आसपास बहुत बढ़िया बाय बन सकता है। अगर शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स तीन से पाँच दिन की भी अवधि रखे तो मेरे अनुमान से एक twelve seventy five to twelve eighty का एक बढ़िया टारगेट बन सकता है स्टॉक में।
ठीक है, 1275, 1280। इसके अलावा जो दूसरे जो काउंटर्स हमारे रडार पे आ रहे हैं उसमें कुछ स्टॉक्स, डिफेंस स्टॉक्स भी हैं, BEL, HAL। क्या यहाँ पर आपको कोई मोमेंटम दिख रहा है जो कंटिन्यूड रहेगा? I mean momentum तो है, लेकिन क्या आप तेजी से मोमेंटम कंटिन्यूड हो पाएगा कि पोजीशन ले पाए?
तो आई थिंक ये स्टॉक्स में you know जो बायर्स ऑलरेडी बाय कर चुके हैं या जो होल्ड कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा you know convincing opportunity है कि वो अभी भी होल्ड कर सकते हैं। मेरी सिर्फ एक ही you know doubt है करंट लेवल्स पे एच एल और बी एल में कि मोमेंटम स्लो डाउन हो रहा है। तो हालांकि trend you know price trends बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और अग्रेसिवली है, मोमेंटम भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, बट आर एस I की जब हम बात करते हैं डेली चार्ट्स में तो वो आर एस I थोड़े से रिलेटिवली लोअर लोज बनाते जा रहे हैं। तो ये जनरली एक इंडिकेशन होता है कि स्टॉक बहुत ही जल्दी कंसोलिडेशन में एंटर करने वाला है और जब कंसोलिडेशन में एंटर करते you know करने जा रहे होते हैं स्टॉक, तब उनमें ब्रेकआउट्स पे बाइंग नहीं करना चाहिए, उनमें वेट करना चाहिए कि स्टॉक्स करेक्शंस पे आए, lower end of the supports पे आए, तब वहां पे बाइंग की जानी चाहिए। तो मैं उस रिगार्ड्स पे मैं एच एल और बी एल पे ट्रेडिंग पोजीशंस पे इनिशिएट नहीं करूंगा बाय। फॉर एग्जांपल अगर एच एल वापस से बाईस सौ के आसपास आ जाए तो बढ़िया लेवल बन सकता है बाइंग करने के लिए। B E L you know for example अगर वो तीन सौ पाँच के आसपास अगर वापस आ जाए तो वो भी एक बढ़िया जोन बन सकता है बाइंग के लिए, not at current levels.
ठीक है, ऑलराइट, BEL पर यहाँ पर एक बेट ले सकते हैं हम। लेकिन इस बीच आज एक स्टॉक जो हम देख भी रहे हैं वो है जी का स्टॉक, क्योंकि जी और सोनी के मर्जर को लेकर जो नई डेवलपमेंट्स है वहाँ थोड़ी सी अड़चने दिख रही हैं। At the same time जी के पॉजिटिव न्यूज़ भी है, उन्होंने करार किया है डिज्नी के साथ आईसीआईसीआई की सीरीज के लिए। लेकिन इस बीच पहले ये टेक्निकल पॉइंट हम अशेषा से एक बार फिर से समझ लेते हैं। अशेषा बताएं।
जी एंटरटेनमेंट के स्टॉक में आज बिकवाली देखने को मिल रही है और इसका कारण यह है कि जी और सोनी का जो मर्जर अनाउंस किया गया था दोनों ही कंपनियों से कुछ महीनों पहले, उसमें शायद थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। सीसीआई यानी competition of competition commission of India ने स्क्रूटनी कमेंस की है इस पर्टिकुलर मर्जर में। उन्होंने कहा कि कंबाइंड एंटिटी जो रहेगी जी और सोनी को मिलाकर उनको अनपैरेलल्ड बार्गेनिंग पावर मिल सकता है। इस बार्गेनिंग पावर के कारण प्राइजेस में एक इंक्रीज देखने को मिलेगा और प्रॉफिटेबिलिटी भी दोनों ही कंपनी की जंप हो सकती है। इनफैक्ट उन्होंने ऐसा भी कहा कि कंबाइंड व्यूअरशिप दोनों ही कंपनियों को मिला के जो चार जॉनर में दोनों ही कंपनियां काम करती है उसमें अराउंड 40% की व्यूअरशिप देखने को मिलेगी और उसी के चलते उन्होंने अभी के लिए ये स्क्रूटनी कमेंस की है। जी एंटरटेनमेंट ने भी अपना बयान दिया है इसी मैटर पर। उन्होंने कहा कि जी एंटरटेनमेंट अभी नेसेसरी स्टेप्स ले रहा है टू इंश्योर कि ये मर्जर प्रोसेस जल्दी कंप्लीट हो जाए। याद रखें, कई एनालिस्ट की भी रिपोर्ट आई है इसी मर्जर प्रोसेस पर, जहां उन्होंने कहा कि इस मर्जर के कारण स्टॉक पर नियर टर्म ओवरहैंग हो सकता है और इसी सीसीआई स्क्रूटनी के कारण डीले भी हो सकता है इस प्रोसेस में, मर्जर अप्रूवल में तो थोड़ा सा डीले देखने को मिल सकता है। ओवरऑल मार्केट शेयर एनालिस्ट के हिसाब से 26% है। हालांकि सीसीआई का मानना है कि जो चार जॉनर में दोनों ही कंपनियां काम करती है उसमें combined market share market share 40% के आसपास हो सकता है। Slight changes Competition Commission of India शायद अनाउंस कर सकती है इस पर्टिकुलर मर्जर को अप्रूवल देने के पहले, लेकिन इसी अप्रूवल और इसी स्क्रूटनी के कारण आज स्टॉक प्रेशर में है।
हम्म, ठीक है, चलिए, बिल्कुल शुक्रिया ये जानकारी बताने के लिए। तो लगभग चार परसेंट की गिरावट आप इस स्क्रूटनी कमेंट के चलते जी के स्टॉक में देख रहे हैं। इस पर ट्रेड ऑलरेडी पहले भी हो चुका है और ट्रेड्स अब आइडेंटिफाई करते हैं आ, कुणाल के साथ। कुणाल, हम लिख रहे हैं कि जुबिलेंट फूड ये स्टॉक में भी आपको एक अच्छे खासे मोमेंटम के बाद प्रॉफिट बुक हुए, अब फिर से स्टॉक चलना शुरू हुआ है, क्या ये तेजी पकड़ेगा?
जी हाँ, आई थिंक ये बहुत बढ़िया चार्ट है बिकॉज जब एक स्टॉक एक लेवल्स पे आके स्टॉप करता है, इन ब्रेकआउट दे के स्टॉप करता है, फिर वापस से काफ़ी टाइम स्पेंड करने के बाद में वो जब वो स्टॉक वापस से सेकेंड राउंड ऑफ ब्रेकआउट पे आता है तब हम कहते हैं कि स्टॉक वापस रेडी हो गया है एक मैच्योर फेज में ब्रेकआउट देने के लिए। तो uh, उस उस रिगार्ड्स में मेरे अनुमान से आई थिंक जुबिलेंट फूड बहुत क्लासिकल बाय बन सकता है। 660 का टारगेट रख सकते हैं यहाँ पे जुबिलेंट फूड का, जो मेरे अनुमान से बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग प्रोबेबिलिटी है कि इस यू नो ये टारगेट अचीव होने की possibly by the next you know two weeks, because ये जो ब्रेकआउट है, रीटेस्ट है, रिट्रेसमेंट है and then retest again of the breakout, ये काफ़ी अच्छा और कंसिस्टेंट पैटर्न होता है स्टॉक्स में। तो मेरे अनुमान से आई थिंक जुबिलेंट फूड भी एक अच्छा मूव बन सकता है। यहाँ से 660 का मैं टारगेट रखूंगा इस स्टॉक पे नियर टर्म वाइज।
ठीक है, 660 के टारगेट के लिए जुबिलेंट फूड पे करंट लेवल्स पर आप बाइंग कर सकते हैं, ये कुणाल की रिकमेंडेशन है। कुणाल, इसके अलावा ये पेंट स्टॉक्स क्योंकि आज इसलिए भी मूव पे हैं क्योंकि ब्रेंट पर दबाव है, लेकिन अभी जो ट्रेंड दिख रहा है ये थोड़ा सा दबाव तो सस्टेन लग रहा है। क्या पेंट काउंटर्स को खरीदा जा सकता है? बिकॉज बहुत ही वॉलेटाइल मूव रहता है, एक दिन ब्रेंट क्रूड बढ़ेगा तो इन स्टॉक्स में आपको प्रेशर दिखेगा।
करेक्ट, तो मैं मैं ऐसे ट्रेंड्स और ऐसे यू नो स्टॉक्स को मैं जनरली अवॉइड करता हूँ बिकॉज वो बहुत ज़्यादा फिकल नेचर होते हैं स्टॉक्स में। यू नो बाय दैट अगर एक कोई डेटा फैक्टर चेंज हो जाता है जो बहुत ज़्यादा स्विंग कर रहा है last you know four five months में, तो उस पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट होना थोड़ा सा रिस्की हो जाता है। तो वो एक अकेला फैक्टर नहीं होना चाहिए ट्रेड इनिशिएट करने के लिए। इनफैक्ट मेरा तो ऐसा मानना है कि शायद जो दो या तीन पेंट यू नो पेंट्स के जो मेजर स्टॉक्स है उसमें से बर्जर पेंट्स तो एक्चुअली शायद एक नेगेटिव कैंडलस्टिक बना रहा है। आज अगर हम कैंडलस्टिक पैटर्न की बात करें तो 200 डे मूविंग एवरेज को ब्रेक करके स्टॉक वापस से अपने डेज लो के आसपास आ चुका है और हम कहते you know candlestick pattern में कहते हैं कि एक ग्रेवस्टोन दो एक बेरिश पैटर्न बनाया है स्टॉक ने। तो मेरे अनुमान से आई थिंक बर्जर पेंट्स पे शायद सेलिंग आ सकती है आने वाले कुछ एक दिनों में। मेरा एस्टिमेट है कि स्टॉक 655, 660 के लेवल्स को भी हिट कर सकता है, तो डाउन साइड में शायद प्रेशर रह सकता है पेंट स्टॉक्स में। मैं अवॉइड करूंगा लॉन्ग्स यहाँ पे, और सेलिंग के लिए इनफैक्ट बर्जर पेंट्स यहाँ से मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद सिक्स सिक्सटी, सिक्स सिक्सटी का लेवल भी टच कर सकता है।
हाँ ठीक है, ऑलराइट। तो ये तो एक व्यू रहा बर्जर पेंट्स पर, यहाँ पर एक पेंट स्टॉक्स में व्यू रहेगा कुणाल का। कुणाल, इस बीच ये तो कई सारे सवाल मैंने आपसे पूछे, लेकिन आपके पास भी कुछ रिकमेंडेशन होगी जहां पर आपको लगता है कि प्रॉफिटेबल होगी वो रिकमेंडेशन अगर व्यूअर्स ले तो?
जो हाँ, तो आ, मेरा जैसे मैंने पहले कहा कि मेरा मानना है कि ऑटो स्टॉक्स यू नो बढ़िया ट्रेंड पिकअप कर रहे हैं, तो अशोक लेलैंड पे मेरा पहला बाय कॉल रहेगा। मेरा मानना है कि आई थिंक स्टॉक एक अलग जोन में वापस एंटर कर रहा है, 160 के 159, 160 के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो इसमें मैं बाय के लिए रेकमेंड करूंगा। अशोक लेलैंड पे टारगेट रख सकते हैं 167 का, स्टॉप लॉस रख सकते हैं 156 का अशोक लेलैंड पे। और सेकंड स्टॉक जो मैंने जस्ट बताया कि बर्जर पेंट्स पे एक सेल कॉल रहेगी। Uh, मेरा मानना है कि आई थिंक बर्जर पेंट्स शायद 660 के लेवल को भी टच कर सकता है आने वाले कुछ एक दिनों में, तो ट्रेडर्स सेल इनिशिएट कर सकते हैं, 660 का टारगेट रख सकते हैं बर्जर पेंट्स में और स्टॉप लॉस रख सकते हैं करीबन 685 का।
ऑलराइट, अशोक लेलैंड, ये सबसे पहले हमने मॉर्निंग में ओपनिंग ट्रेड में भी देखा, एफएनओ का सबसे स्ट्रॉन्ग काउंटर आपको अशोक लेलैंड ही दिख रहा था। कमर्शियल व्हीकल के सेल्स नंबर्स अच्छे आने की उम्मीद है, यहाँ ये बड़ा ट्रिगर है। और दूसरी रिकमेंडेशन जो है वो बर्जर पेंट्स को सेल करने की है। तो कुणाल ने तो एक हेज स्ट्रैटेजी काइंड ऑफ ली है। चलिए ठीक है कुणाल, कोई डिस्क्लोजर आपका इन स्टॉक्स पे?
तो प्रियंका जी, मेरी इन्वेस्टमेंट्स नहीं है इन स्टॉक्स पे, बट हो सकता है कि मैंने ये स्टॉक्स ऑलरेडी अपने क्लाइंट्स को रिकमेंड कर चुका हूँ।
एक लास्ट स्टॉक आपसे और पूछना था Kunal, I just miss that time, तो मुझे एकदम ध्यान आया मारुति का स्टॉक, क्योंकि हम देख रहे हैं कि ऑटो पैक तो एक रफ्तार में है, लेकिन मारुति के लिए एक टफ रेजिस्टेंस हमेशा इस जोन में रहती है, 9100, 9200 के आसपास आता है तो वहां से स्लिप होता है। इस बार किस तरह से दिख रहा है चार्ट मारुति का?
तो आज भी हम देखें, इनफैक्ट ट्यूसडे के बाद में आज हम देखें कि second round of you know follow through buying हो रही है मारुति में, बट वॉल्यूम्स थोड़े से लो है, तो मैं शायद वेट करूंगा सेकेंड हाफ के लिए। अगर आज के दिन में वॉल्यूम्स पिकअप हो जाए मारुति में और अगर स्टॉक के 9000 के लेवल्स को होल्ड कर दे तो पोटेंशियल ब्रेकआउट बन सकता है। और हम उस जोन में हैं जहां पे बहुत सारे ऑटो स्टॉक्स एक एक करके ब्रेकआउट दे रहे हैं, तो उस रिगार्ड्स मेरे, मेरा ऐसा मानना है कि शायद मारुति भी एक अच्छा ब्रेकआउट दे सकता है, बट हम सेकेंड हाफ तक वेट कर सकते हैं। 9000 का सपोर्ट रहेगा, अगर उसके ऊपर क्लोज करें और वॉल्यूम्स थोड़े और बेटर हो जाए जो ट्यूसडेज की क्लोजिंग से थे, तो मेरे अनुमान से बहुत अच्छी मोमेंटम बाइंग भी हो सकती है मारुति में।
ठीक है, ऑलराइट, मोमेंटम बाइंग मारुति में देखने को मिल सकती है, इन लेवल्स पर ध्यान रखना होगा, लेकिन जो कुणाल की रिकमेंडेशन। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया कुणाल, आज समय देने के लिए, सारे रिकमेंडेशन हमें शेयर करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए इसी के साथ एफएनओ के इस खास शो को यहीं समेटेंगे, लेकिन मार्केट्स पर नजर लगातार बनी हुई, कहीं मत जाएगा। नमस्कार।